किसान भाई, इस वीडियो में आपको बताएंगे एक ऐसे पौधे के बारे में जो विलुप्त होने की स्थिति में है, उसको काफ़ी प्रयास के द्वारा पहचान किया गया है और बचाया गया है और इसकी खेती भी आरंभ की गई है। यह काफ़ी महंगा पौधा है और किसानों के लिए इसकी खेती के लिए बीज भी उपलब्ध कराए जा रहे हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखें। स्वागत है आपका Happy life चैनल पे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। किसान भाई, बहुत से पौधे और ऐसी प्रजातियां हैं जो प्रकृति की अनमोल देन है, हमारे देश के किसानों के लिए, हमारे धरती के लिए और हमारे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। लेकिन हमारे नादानी, हमारी नासमझी की वजह से वो विलुप्त होने की कगार पर है। ऐसा ही एक पौधा है कस्तूरी हल्दी। कस्तूरी की कस्तूरी हल्दी हमारे स्वास्थ्य के लिए, उपचार के लिए वो सौंदर्य प्रसाधन का सबसे अच्छा साधन है, जो कभी काफ़ी अच्छी स्थिति में था, लेकिन न जाने की वजह से यह हमारे धरती से विलुप्त होने की स्थिति में पहुंच चुका है। लेकिन केरल के कुछ किसानों ने, वैज्ञानिकों ने इसकी खोज की और इस पौधे की खेती अब किसानों के द्वारा काफ़ी बड़े पैमाने पर की जा रही है और इसका एक्सपोर्ट भी किया जा रहा है। इसका दाम भी काफ़ी अच्छा मिलता है। कस्तूरी हल्दी हमारे सौंदर्य प्रसाधन में सबसे अधिक प्रयोग इसका किया जाता है। इसका खाने में प्रयोग नहीं किया जाता। यह आम हल्दी हल्दी से अलग है। इसके पत्ते काफ़ी कोमल और मुलायम होते हैं। इसके जो तना होता है हल्दी की तरह होता है। इसकी रूट अदरक की तरह बैठती है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। और इसकी कीमत लगभग पाँच हज़ार रुपये किलो तक मिल जाती है। इसको आप अपने छोटे से गमले से, किचन गार्डन से या बड़े खेतों से भी इसकी खेती आरंभ कर सकते हैं। इसका बीज भी आपको उपलब्ध हो जाएगा। यदि आपको बीज चाहिए तो प्लीज़ आप जाके वीडियो में कमेंट कर सकते हैं, हम आपको नंबर उपलब्ध करा सकते हैं जहां से इसकी पूरी प्रोसेसिंग की जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। कस्तूरी हल्दी केरल में काफ़ी बड़े पैमाने पर किसानों द्वारा खेती की जा रही है और इसका एक्सपोर्ट भी किया जा रहा है। यह आम हल्दी से अलग होती है। इसका पाउडर बना करके इसका उपयोग सौंदर्य प्रसाधन के लिए और औषधियों में किया जा सकता है। इसकी गांठें हल्दी अदरक की तरह बैठती हैं और इसकी बुआई अप्रैल मई के महीने में की जाती है और नवंबर दिसंबर में इसको जड़ को निकाल लिया जाता है। जड़ को निकालने के बाद इसको सुखवा करके छोटे-छोटे बारीक टुकड़ों में काट करके इसका पाउडर बना लिया जाता है और विभिन्न प्रयोगों में लाया जाता है। तो किसान भाइयों, कस्तूरी हल्दी हमारे एरिया में बहुत कम किसान भाई जानते हों। कस्तूरी हल्दी का नाम बहुत कम लोगों ने सुना होगा। तो यदि आप इसकी खेती करना चाहते हैं, इसकी जानकारी लेना चाहते हैं तो कमेंट में जाकर हमसे पूछ सकते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।